हेलो भाइयों, स्वागत है आपका न्यू वीडियो में। SSC GD 2023 के लिए बिहार जनरल मेल फीमेल का फिजिकल के लिए कट ऑफ कितना गया, फाइनल मेरिट कितना जाएगा, रनिंग के लिए कितने बच्चे पास हुए, पूरा डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले तीन बहुत क्वेश्चन बड़ी बड़ी क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे फाइनल आंसर की कब आएगा, तो सत्रह अप्रैल को आ जाएगा। बहुत सारे बच्चों ने ऑब्जेक्शन किया था, तो उसका फाइनल आंसर की कब आएगा, तो सत्रह अप्रैल को आ जाएगा। मार्क्स कब पता चलेगा कि नॉर्मलाइज करके कितना स्कोर हुआ, कितना नंबर बढ़ाया, पूरा डिटेल्स कब पता चलेगा, तो एसएससी की वेबसाइट पर लॉगिन करके आप सत्ताईस अप्रैल को चेक कर सकते हैं अपना मार्क्स। सबसे बड़ी सवाल, फिजिकल कब होगा, टेंटेटिव डेट पंद्रह अप्रैल है। लगभग बीस से पच्चीस अप्रैल से फिजिकल आपका स्टार्ट हो जाएगा, एडमिट कार्ड आपका आने लगेगा, क्योंकि ज़्यादा लेट नहीं करेगा, टेंटेटिव डेट ऑलरेडी दे चुका है, तो आप लोग फिजिकल की तैयारी भी करते रहिए। अब चलिए हम लोग देख लेते हैं कि कट ऑफ कितना गया और फाइनल मेरिट कितना तक बन सकता है नॉर्मलाइज करके, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हम लोग बिहार के जनरल डिस्ट्रिक्ट के मेल के बारे में देख लेते हैं पहले, उसके बाद फीमेल का देखेंगे, ठीक है। मेल का पहले यूआर के देखें तो आठ सौ अंठावन सीट है, आठ गुना कैंडिडेट आठ अड़सठ सौ चौंसठ कैंडिडेट पास हुए फिजिकल के लिए, एक सौ पंद्रह पॉइंट बावन कट ऑफ गया है इसका। ओबीसी का पाँच सौ चार स्टूडेंट थे, चार हज़ार बत्तीस स्टूडेंट फिजिकल के लिए पास हुए, एक सौ ग्यारह पॉइंट पैंसठ इसका कट ऑफ गया है। एससी की बात करें तो दो सौ अंठानवे स्टूडेंट हैं, तेईस सौ चौरासी फिजिकल के लिए पास हुए, नवासी पॉइंट बानवे इसका कट ऑफ गया है फिजिकल के लिए। एसटी के सत्रह कैंडिडेट थे, एक सौ छत्तीस कैंडिडेट फिजिकल के लिए पास हुए, एक सौ तीन पॉइंट इकसठ इसका कट ऑफ गया है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो एक सौ छियासी कैंडिडेट हैं जो चौदह सौ अट्ठासी फिजिकल के लिए बुलाए गए हैं, एक सौ नौ पॉइंट बावन कट ऑफ गया है, ठीक है। अगर हम इसका एक्सपेक्टेड देख लें मेरिट कितना तक जाएगा, सबसे बड़ी बात एक ये भी है कि भाई इतना मतलब फिजिकल के लिए इतना ज़्यादा कट ऑफ कैसे जा सकता है, इसकी दो बहुत बड़ी रीज़न है। पहला रीज़न ये है कि देखिए, पहले नक्सल डिस्ट्रिक्ट का, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट का जितना भी लड़के हायर मार्क्स वाले होते हैं वो जुड़ जाते हैं जनरल से, पहला कारण। दूसरा कारण कि आठ डिस्ट्रिक्ट को निकाल के वहाँ से छः डिस्ट्रिक्ट को नक्सल से निकाल के अब जनरल में कर दिया गया है, तो जनरल में डिस्ट्रिक्ट ज़्यादा हो चुका है, ठीक है, दूसरा कारण। तीसरा कारण ये है कि नॉर्मलाइज सबका किया है। एसएससी दो प्रकार का नॉर्मलाइज करता है, एक बढ़ाने घटाने वाला, एक सिर्फ बढ़ाने वाला। तो इस बार एसएससी ने सिर्फ बढ़ाने वाला काम किया है, तो बहुत सारे बच्चे का नंबर बढ़ा है बहुत अच्छा से। आपका भी नंबर नॉर्मलाइज करके अच्छा खासा बढ़ा होगा, तो टेंशन नहीं लेना है। फिलहाल अगर एक्सपेक्टेड मेरिट की बात करें हम, तो मेल में यूआर का एक सौ सत्ताईस से एक सौ तीस है, तो आप हंड्रेड परसेंट आप मेरिट आपका बन जाएगा, ठीक है। ओबीसी की बात करें तो एक सौ तेईस से एक सौ सत्ताईस होना चाहिए, ठीक है। एससी की बात करें तो एक सौ तीन से एक सौ सात होना चाहिए।
एसटी की बात करें तो सत्रह सीट है, एक सौ अठारह से एक सौ बाईस आपका नंबर नॉर्मलाइज होने के बाद होना ही चाहिए। और ई डब्ल्यू एस की बात करें तो एक सौ बीस से एक सौ पच्चीस जाएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे जो जनरल वाले हैं लगभग ई डब्ल्यू एस डाल ही चुके हैं, तो आपका लगभग यही मेरिट रहेगा। आप लोग फिजिकल की तैयारी करते रहिए, आपका नॉर्मलाइज में अच्छा खासा नंबर बढ़ा होगा जो सत्ताईस अप्रैल को ही पता चल पाएगा। अब तो चलिए हम अभी फीमेल का कट ऑफ देख लेते हैं, ठीक है। बिहार के जनरल के फीमेल की बात की जाए तो यूआर में एक सौ तीन सीट है, आठ सौ चौबीस कैंडिडेट यानी बारह गुना लड़कियां बुलाई गई हैं फिजिकल के लिए, एक सौ नौ पॉइंट पच्चीस इसका कट ऑफ गया है। ओबीसी की साठ सीट है, चार सौ अस्सी लड़कियों को बुलाया गया है, एक सौ दो पॉइंट सतहत्तर इसका कट ऑफ है। एससी की बात करें तो छत्तीस सीट है, दो सौ अट्ठासी कैंडिडेट बुलाए गए हैं, सतहत्तर पॉइंट पचहत्तर इसका कट ऑफ गया है, ठीक है। एसटी में मात्र दो ही सीट है, सोलह लड़कियां बुलाई गई है, संतानवे पॉइंट नवासी इसका कट ऑफ गया है। ई डब्ल्यू एस में इक्कीस लड़कियां हैं, एक सौ अड़सठ को फिजिकल के लिए बुलाया गया है, एक सौ दो पॉइंट बानवे कट ऑफ गया है, ठीक है। हम अगर एक्सपेक्टेड की बात करें तो कितना पर मेरिट बन सकता है, तो यूआर में अगर एक सौ उन्नीस से एक सौ चौबीस नॉर्मलाइज होने के बाद अगर स्कोर है तो आप सेफ हैं, आपका मेरिट बन जाएगा। ये नॉर्मलाइज का बाद, बाद का स्कोर है, घबराना नहीं है। सत्ताईस अप्रैल को नॉर्मलाइज स्कोर आएगा। नंबर सबका दस नंबर पंद्रह नंबर इंक्रीज हुआ है, ठीक है, तो टेंशन नहीं लेना है। सत्ताईस अप्रैल को ही पता चलेगा कि कितना मार्क्स है, ठीक है। ओबीसी अगर आप हैं एक सौ सोलह से एक सौ उन्नीस है तो आप हंड्रेड परसेंट कन्फर्म मानिए अपने आप को। एससी है तो नब्बे से बानवे आपका कट ऑफ जाएगा हंड्रेड परसेंट फाइनल मेरिट के लिए। एसटी है तो एक सौ दस से एक सौ बारह जाएगा कट ऑफ, क्योंकि दो ही सीट है तो थोड़ा कट ऑफ ज़्यादा जाएगा इसका। ई डब्ल्यू एस की बात करें तो एक सौ पंद्रह से एक सौ अठारह कट ऑफ आपका मेरिट के लिए जाने वाला है। तो यही एक्सपेक्टेड कट ऑफ था, ठीक है। कुछ और बात हम देख लेते हैं। देखिए कट ऑफ ज़्यादा नहीं बढ़ने वाला है क्योंकि पंद्रह अप्रैल ही फिजिकल का एक्सपेक्टेड डेट है। एक तो फिफ्टी परसेंट बच्चे अब्सेंट रहते हैं, मैंने एक वीडियो बनाया था कितने परसेंट बच्चे अब्सेंट होते हैं, क्या होते हैं। बहुत सारे बच्चे अब्सेंट हो जाएंगे क्योंकि बहुत सारे बच्चे एग्जाम ही इसलिए देते हैं कि देख लेते हैं कैसा क्वेश्चन है, कितना नंबर आ रहा है, इसलिए, ठीक है। फिजिकल में बहुत सारे बच्चे फेल भी होंगे, क्यों होंगे? क्योंकि फिजिकल बहुत ही जल्दी हो रहा है, ठीक है। तो बहुत सारा फैक्टर है, आप लोग फिजिकल करते रहिए, घबराना नहीं है, आशा रखना है। नॉर्मलाइज स्कोर आएगा तो हंड्रेड परसेंट होइएगा, नॉर्मलाइज स्कोर का वेट मत कीजिए, आप लोग रनिंग कीजिए, काहे ना आपका बॉर्डर पे ही नंबर हो, आप फिजिकल दीजिए, अटेंड कीजिए, बाकी अब भगवान पे छोड़ दीजिए। चलिए ठीक है, तो वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you. वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, ठीक है, थैंक यू.